हेलो my dear aspirants, तो कैसे हैं आप सब? I welcome back to all of you in my YouTube channel. So आज का जो हमारा इम्पॉर्टेंट टॉपिक रहेगा वो रहेगा यहाँ पे जो हमारे पास WORLD HERITAGE SITES है UNESCO की तरफ से, जो यहाँ पे हमारे इंडिया में UNESCO की तरफ से जो यहाँ पे हमारे इंडिया में WORLD HERITAGE SITES है उनके बारे में हम यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा as per as current affairs और नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स आर कंसर्न। तो एक क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। तो बात करेंगे यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि हमारे ऑल ओवर इंडिया में टोटल हमारे पास <clears throat> पहले मैंने आपको दिखाया था क्राइटेरिया क्या रहता है कि किसी किसी साइट को यहाँ पे UNESCO के लिस्ट में डालना, WORLD HERITAGE लिस्ट में डालना। हमारे पास तीन टाइप के यहाँ पे कल्चर, यहाँ पे हेरिटेज साइट्स देखने को मिलती है। मैंने आपको बोला था पहला कल्चरल इम्पोर्टेंस रहेगा तब कोई प्लेस तो उसको यहाँ पे WORLD HERITAGE में लिस्ट में डाला जाता है, या नेचुरल कोई साइट होती है या मिक्सड होता है, इन दोनों का मिक्स होता है कल्चरल प्लस नेचुरल, तो उसको बोलेंगे मिक्सड वाला यहाँ पे हेरिटेज साइट। तो हमारे इंडिया में थ्री टाइप यहाँ पे WORLD HERITAGE SITES पाई जाती है, cultural, natural and mixed, cultural plus natural. तो मैंने क्राइटेरिया बताया था, तो मैंने आपको क्राइटेरिया बताया था क्या होता है कल्चरल साइट को सिलेक्ट करने के लिए या नेचुरल साइट को UNESCO लिस्ट में डालने के लिए क्या क्राइटेरिया रहता है। अगर कोई क्राइटेरिया मैट होता है तभी जाके यहाँ पे ये WORLD HERITAGE लिस्ट में डाली जाती है जो भी साइट होती है। तो चलिए हम बात करते हैं अब आज के टॉपिक की। तो गाइस उसके बाद हमने यहाँ पे देखा जो है कन्वेंशन हुआ था यहाँ पे आर्टिकल 53 ऑफ जिनीवा कन्वेंशन जो ट्रीटी यहाँ पे बनाई गई थी उसमें बताया गया था कि हमें ये अगर कोई भी यहाँ पे साइट हम उसको WORLD HERITAGE SITE उसको कंसिडर डिक्लेयर कर देते हैं तो यहाँ पे है convention for protection of cultural property in the event of armed conflict of चौदह फोर्टीन मई 1954 में ये यहाँ पे इन्होंने ये आर्टिकल बनाया था। ये यहाँ पे उन्होंने प्रोहिबिट किया था कि हम प्रोटेक्ट कैसे करेंगे इन नेचुरल साइट्स को या कल्चरल साइट्स को या मिक्सड साइट्स को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, चाहे कोई भी वार चल रहा हो कंट्री में। तो यहाँ पे आर्टिकल 53 ऑफ जिनेवा कन्वेंशन ट्रीटी यहाँ पे एप्लीकेबल हो, एप्लीकेबल हो जाएगा। इन साइट्स को प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी रहेगी आर्मड फोर्सेस का according to the article 53 of Geneva convention treaty.
उसके बाद बात की हमने WORLD HERITAGE SITES की इंडिया में कल्चरल साइट्स यहाँ पे हमने सबसे पहले देखने को मिला था यहाँ पे अजंता केव्स 1983 से ये सिलसिला स्टार्ट हो गया था, ये प्रोग्रेस स्टार्ट हो गया था, notification of identification of cultural sites और UNESCO HERITAGE SITES INDIA में स्टार्ट हो गए 1983 से। उसके बाद हमने अगर हम डायरेक्ट यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि हमारे ओवरऑल इंडिया में कितनी और किस स्टेट में कितनी यहाँ पे ये UNESCO WORLD HERITAGE SITES पाई जाती हैं। अगर हम स्टेट्स की पर्टिकुलर बात करेंगे तो यहाँ पे ओवरऑल इंडिया में 40 पाई जाती है, 40 पाई जाती है यहाँ पे ये कल्चरल साइट्स यहाँ पे पाई जाती है, टोटल नंबर ऑफ 40 पाई जाती पाई जाती है। अगर हम शेयर्ड की बात करेंगे तो उसमें 4 रहेंगे शेयर्ड, और ये टोटल मिला के अगर हम करते हैं वो होता है 40 प्लस 4, वो बन जाती है 44, मगर एक्चुअल में हमारे पास 40 ही अवेलेबल है अभी UNESCO की कल्चरल हेरिटेज हर हेरिटेज लिस्ट में। तो सबसे पहले बात करूँ मैं यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश की बात करूँ मैं तो यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में हमें कौन सी एक कितनी साइट देखने को मिलेगी, एक मिलेगी। उसके बाद आसाम में दो, बिहार में दो, यहाँ पे चंडीगढ़ में एक, दिल्ली में तीन, और यहाँ पे गोवा में एक, गुजरात में फोर और हिमाचल में एक, हिमाचल में एक देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे कर्नाटका में दो, केरला में एक, मध्य प्रदेश में तीन और महाराष्ट्र में पाँच, उड़ीसा में एक, राजस्थान में चार। तो उसके बाद इसके अलावा हमें यहाँ पे तेलंगाना में एक, तमिलनाडु में दो, उत्तराखंड में एक और उत्तर प्रदेश में तीन, वेस्ट बंगाल में एक, सिक्किम में एक और ऑल ओवर इंडिया में 40 देखने को मिलेगा। शेयर्ड मिलेंगे हमारे पास किस किस स्टेट में हमें शेयर्ड हेरिटेज साइट देखने को मिलती है वो मिलेगी हमें यहाँ पे। देखिए यहाँ पे हिमाचल प्रदेश और कर्नाटका में एक एक शेयर होता है और यहाँ पे वेस्ट बंगाल में भी एक शेयर होता है, यहाँ पे तमिलनाडु में भी शेयर होता है। शेयर यूजुअली होता है जो ट्रेन रेलवे ट्रैक होते हैं या रेलवेज़ का ट्रैकिंग होता है, रेलवे लाइन होती है किसी, फॉर एग्जांपल हमारे वेस्ट बंगाल से लेके मुंबई तक एक रेलवे ट्रैक चलेगी, वो माउंटेनी एरिया से पास होके उसको WORLD HERITAGE LIST में कर डाला गया। तो यहाँ पे ये वेस्ट बंगाल और दिल्ली में दोनों के साथ शेयर करती है, इसलिए इसको शेयर बोला जाता है। शेयर्ड में हमें यहाँ पे देखने को ऑलमोस्ट 4 साइट्स देखने को मिलती है जो WORLD HERITAGE LIST में डाली गई है। तो उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे हमारे पास हमने कितना कवर कर लिया था, हमने 1993 तक I think Delhi तक यहाँ पे कवर कर लिया था। ये देखिए हुमायूं टॉम्ब और कुतुब मीनार की बात करी थी हमने लास्ट वाले पार्ट में, जिसका पार्ट था। अगर आपने इस लेक्चर का पहला पार्ट नहीं देखा तो आपसे रिक्वेस्ट है इस लेक्चर का पहला पार्ट देखिए, तभी आपको चीज़ें प्रॉपरली अंडरस्टैंड हो जाएगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं यहाँ आज का टॉपिक जो है हमारा सेकंड पार्ट इस लेक्चर का वो रहेगा 1999 से। यहाँ पे 1991 में यहाँ पे दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे माउंटेन, जो हिमालयन रेलवे थी जो वेस्ट बंगाल में लाई करती under mountain railways of India, Darjeeling Himalayan railways, इसको यहाँ पे UNESCO के हेरिटेज लिस्ट में डाला गया है। अगर आप दार्जिलिंग हिमालयन रेलवेज़ की बात करेंगे तो मैं आपको दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल हिमालयन रेलवेज़ भी दिखाऊंगा यहाँ पे वो कैसे लग रही है, मतलब कितनी ब्यूटीफुल हो, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, वो इसको हेरिटेज लिस्ट में क्यों डाला गया। ये देखिए आप, दार्जिलिंग हिमालय रेलवेज वेस्ट बंगाल 1990 में WORLD HERITAGE LIST में डाला गया। ये देखिए कितना माउंटेन एरिया है, ये हमारा हिमालयन रीजन है दार्जिलिंग का वेस्ट बंगाल में, और बहुत नेचुरल ब्यूटी यहाँ पे प्रेजेंट है। मतलब बिल्कुल इसका मास्टरपीस या नेचुरल आर्ट वर्क आपको यहाँ देखने को मिलेगा। इस ट्रैक को according to the natural natural mountain regions में यहाँ पे इसको यहाँ पे बनाया गया है। बहुत ही aesthetic as well as exceptional natural beauty present करता है, तो इसीलिए इसको यहाँ पे नेचुरल इम्पोर्टेंस दे के इसको यहाँ पे बनाया गया है WORLD HERITAGE SITE। तो उसके बाद बात करेंगे हम, तो गाइस उसके बाद बात करेंगे हम सीधे 2002 यानी 2002 में हमें देखने को मिला था Mahabodhi temple complex Bodh Gaya Bihar. Mahabodhi temple complex यहाँ पे हमें बोधि टेम्पल, महाबोधि टेम्पल हमें देखने को मिला था बोधि गया बिहार में, यानी बिहार में हमें ये टेम्पल देखने को मिल रहा है। बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसको 202 में बिहार में भी इसको यहाँ पे महाबोधि टेम्पल था, उसको WORLD HERITAGE LIST में डाला गया है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा महाबोधि टेम्पल का स्ट्रक्चर, आर्किटेक्चर वर्क कैसा है। तो देख लीजिए गाइस, यहाँ पे हमारे पास महाबोधि टेम्पल बोध गया बिहार में हमें देखने को मिला है। बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसकी जो कल्चर, जो इसको बिल्डिंग आर्किटेक्चर यहाँ पे मॉडिफिकेशन किया गया है या कंस्ट्रक्ट किया गया है, बिल्कुल मास्टरपीस और we can say the extraordinary और we can say the un unexceptional ये वाला आर्किटेक्चर आपको देख रहे हैं। मतलब इसका आर्किटेक्चर बढ़िया ही लग रहा है, मतलब बहुत मेहनत लगी होगी इसको बनाने में। तो इसकी आर्किटेक्चर की मिसाल ऑल ओवर वर्ल्ड में दी जाती है, तभी इसको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया, क्योंकि इसका मास्टरपीस ऑफ आर्ट वर्क या कंस्ट्रक्शन आर्किटेक्चरल डिज़ाइन आपको देखने को मिल रहा है। ये देखिए इसकी डिज़ाइनिंग कैसे करी गई है, इसका यहाँ पे टॉम वगैरह जो इसका एंट्रेंस गेट यहाँ पे देखिए वो कैसा बनाया गया है। बहुत ही मतलब क्राउन लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे इसके ऊपर बनाया गया है, बहुत ऊपर इसका मकबरा वगैरह बनाया गया है।
तो आ, ये देखिए इसके लिए इसको यहाँ WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे 203 में यानी 2003 में आया था हमारे पास rock shelter caves of Bhimbetka Madhya Pradesh, यानी मध्य प्रदेश में जो rock shelters of Bhimbetka, Bhimbetka के जो रॉक शेल्टर्स यहाँ पे पाए गए थे मध्य प्रदेश में, उनको भी यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। जो रॉक शेल्टर ऑफ भीमबेटका थी वहाँ पे बहुत इम्पॉर्टेंट रॉक्स पाए गए थे जिन पे मतलब वहाँ पे बताया गया कि यहाँ के लोग कितने माहिर थे, मतलब बहुत आर्टिक आर्किटेक्चर और लिटरेचर वर्क ही वहाँ पे पाया गया है। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा भीमबेटका। तो ये देख लीजिएगा यहाँ पे हमारे पास भीमबेटका अवेलेबल है। ये देखिए रॉक शेल्टर केव्स यहाँ पे बनाई गई है, मतलब रॉक के शेल्टर मतलब रॉक के अंदर ये केव बनाई गई थी, मतलब बहुत ही आर्किटेक्चरल डिज़ाइन में बनाई गई थी। ये मध्य प्रदेश में two zero two double zero three यानी 2003 में इनको भी यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया। मतलब यहाँ पे इनकी दीवारों पे आ, लिटरेचर लिखा गया था उनकी अपनी लैंग्वेज में। यहाँ पे इसका कंस्ट्रक्शन बहुत ही आर्किटेक्चरल डिज़ाइन में यहाँ पे किया गया था, तो इसकी इम्पोर्टेंस रहती है for the WORLD HERITAGE LIST में, तो इसलिए इसको लिस्ट में डाला गया था। तो गाइस उसके बाद बात करेंगे हम 2004 में हमें देखने को मिला छत्रपति शिवाजी टर्मिनस और विक्टोरिया टर्मिनस मुंबई महाराष्ट्र। मुंबई महाराष्ट्र में हमें एक टर्मिनल देखने को मिला जहाँ पे मतलब यहाँ पे टर्मिनल देखने को मिला, उसका नाम था छत्रपति शिवाजी टर्मिनस। और यहाँ विक्टोरिया टर्मिनस बहुत ही पॉपुलर है, बहुत ही मास्टरपीस ऑफ आर्ट वर्क है, वहाँ पे भी बहुत आपको आर्किटेक्चरल डिज़ाइन देखने को मिलेगा। उसके बाद अनदर इम्पोर्टेंट था चंपानेर पगवा पग पगा पवागढ़ आर्कोलॉजिकल पार्क गुजरात, ये रहेगा चंपानर पवा पावागढ़, चंपानर पावागढ़ आर्कोलॉजिकल पार्क गुजरात में है, ये भी WORLD HERITAGE LIST में आई है। मुंबई और गुजरात में यहाँ पे पाए गए थे 2004 में दो WORLD HERITAGE LIST में, एक तो था शिवाजी टर्मिनस और दूसरा था पावागढ़ आर्कोलॉजिकल पार्क गुजरात में। अगर आप देखना चाहोगे इनकी इम्पोर्टेंस क्या है, इनकी प्रॉपर्टी, इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, इनकी मास्टरपीस ऑफ आर्ट वर्क क्या वहाँ पे है, या नेचुरल ब्यूटी या एस्थेटिक अपीयरेंस क्या है, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा दोनों की दोनों यहाँ पे। तो ये देखिएगा यहाँ पे हमारे पास मुंबई का छत्रपति शिवाजी महाराजा टर्मिनस या विक्टोरिया टर्मिनस 2004 में इसको डिक्लेयर कर दिया गया WORLD HERITAGE LIST में। ये देख सकते हैं आप मतलब कितना बड़ा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स है महाराजा छत्रपति शिवाजी का। यहाँ पे शिवाजी के नाम पे इनको रखा गया था नाम। ये देखिए इसका आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर क्या है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंस आपको देखने को, बहुत ही इम्पोर्टेंट आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही ये फेमस टर्मिनल है मुंबई में, तो इसलिए WORLD HERITAGE LIST में आया था। उसके बाद पावागढ़, यहाँ पे चंपारण पावागढ़ आर्कोलॉजिकल पार्क गुजरात की बात करेंगे तो गुजरात में आप देख सकते हैं 2004 में इसको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। ये देखिए इसका आर्किटेक्चरल डिज़ाइन इस पार ये स्ट्रक्चर का देखिए, इस कंस्ट्रक्शन का देखिए, आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर क्या था, मतलब इसका पैटर्न वगैरह कैसा था, डिज़ाइन क्या था, तो बहुत ही मास्टरपीस ऑफ आर्ट वर्क या we can say the unpredictable और we can say the unexceptional masterpiece of art work इसमें भी देखने को मिल रहा है। तभी जाके इसको भी चंपारण पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क गुजरात को भी यहाँ पे UNESCO लिस्ट में डाला गया था। उसके बाद 2005 की बात करेंगे तो गाय 2005 में हमें तमिलनाडु में देखने को मिलता है नीलगिरी माउंटेन रेलवेज। यहाँ पे Nilgiri mountain under mountain railways of India Tamil Nadu में पाया जाता है। नीलगिरी माउंटेन रेलवेज माउंटेनी एरिया में से पास होके इनको नेचुरल हेरिटेज में लिस्ट में डाला गया था, UNESCO की WORLD HERITAGE LIST में डाला गया क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्यूटीफुल व्यू वहाँ पे देखने को आपको मिलेंगे जो कि नेचुरल ब्यूटी को प्रेजेंट करता है, natural masterpiece of art work यहाँ पे प्रेजेंट करता है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो देखिएगा यहाँ पे नीलगिरी माउंटेन्स में आपको दिखा रहा हूँ, नीलगिरी माउंटेन रेलवे जो तमिलनाडु में 2005 में इनको यहाँ पे डिक्लेयर किया गया था WORLD HERITAGE LIST में, इस रेलवे ट्रैक को और इस रेलवे लाइन को डाला गया था। नीलगिरी माउंटेन रेलवे जो नीलगिरी माउंटेन्स में यहाँ पे रेलवे स्टेशन पास कर रही है, रन कर रही है, बहुत ही ब्यूटीफुल एस्थेटिक अपीयरेंस दे रही है, अनएक्सेप्शनल, अनप्रिडिक्टेबल या इनक्रेडिबल। आप यहाँ पे इसकी ब्यूटी की तारीफ़ करेंगे क्योंकि बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से इस रेलवे लाइन को बनाया गया है। तो ये अपने आप में एक कल्चरल इम्पोर्टेंस, नेचुरल इम्पोर्टेंस रखती है, तो इसलिए इसको लिस्ट में इसको डाला गया था 2005 में। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे 2007 में हमें देखने को मिला था रेड फोर्ट दिल्ली का, लाल किला यानी दिल्ली का भी इसको 2007 में यहाँ पे UNESCO लिस्ट में डाला गया था। अभी मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। उसके बाद अनदर इंपॉर्टेंट कालका शिमला रेलवे हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में कालका रेलवे कालका टू शिमला रेलवे जो रन करती है वो भी यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में आई है 2008 में। उसके बाद अनदर इंपॉर्टेंट है यहाँ पे 2008-10 में हमारे पास जंतर मंतर जयपुर, जंतर मंतर दिल्ली का नहीं बल्कि जयपुर यानी राजस्थान का भी WORLD HERITAGE LIST में आया था। तीनों के तीन यहाँ पे रेड फोर्ट, कालका शिमला रेलवे, उसके बाद जंतर मंतर जयपुर राजस्थान में आपको दिखाऊंगा कितना ब्यूटीफुल लग रहे हैं ये तीनों के तीनों, इनकी कल्चरल इंपॉर्टेंस क्यों है। जंतर मंतर राजस्थान की बात करें तो ये देखिए जंतर मंतर राजस्थान यानी कि 2000 यहाँ पे 10 में इसको यहाँ पे राजस्थान जंतर मंतर 2010 में UNESCO के WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। तो अगर इसकी हिस्ट्री की बात करेंगे तो, तो Jantar Mantar Jaipur is a collection of 19 astronomical instruments built by the Rajput king Sawa Sawai Jai Singh Sawai Jai Singh second, the founder of the Jaipur Rajasthan. Jaipur Rajasthan का फाउंडर कौन रहेगा? वो रहेगा सवाई जय सिंह सेकंड। सवाई जय सिंह सेकंड रहेगा। उन्होंने ये राजस्थान के जयपुर की फाउंडेशन डाली है। यहाँ पे 19 एस्ट्रोनो एस्ट्रोनॉमिकल इंस्ट्रूमेंट रखे गए हैं। ये देखिए कैसे कैसे इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे रखे गए हैं जंतर मंतर में। The monument was completed in 17 ये 1734 में कंप्लीट किया गया था ये वाला monument Jantar Mantar. It is feature that the world's largest stone sundial and it is a UNESCO World Heritage Site is near City Palace. It is near City Palace and Hawa Mahal. ये सिटी पैलेस और हवा महल के बहुत करीब है ये जंतर मंतर राजस्थान का। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा as per as historical importance is concerned of Jantar Mantar Rajasthan. कालका शिमला रेलवे रेलवे लाइन की बात करेंगे, जो कालका और शिमला के बीच में रेलवे लाइन यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में 2008 में इसको यहाँ पे डिक्लेयर किया गया था WORLD HERITAGE LIST में। आप देख सकते हैं ये कितना यहाँ पे टनल उसमें होके पास होके यहाँ पे रेलवे लाइन लाई कर रही है, मतलब पास कर रही है। तो ये भी इम्पोर्टेंस रखती है अपने आप में as per as natural beauty is concern और नेचुरल जियोग्राफी और फिजियोग्राफी इज़ कंसर्न। तो इसको भी कल्चरल इम्पोर्टेंस या नेचुरल इम्पोर्टेंस के बेस पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। रेड फोर्ट की बात करेंगे तो लाल किला यानी दिल्ली में पाया गया है। इसको दिल्ली 2007 में इसको भी डिक्लेयर किया गया UNESCO की WORLD HERITAGE। सॉरी गाइस, तो यहाँ पे UNESCO की लिस्ट में आया था दिल्ली रेड फोर्ट दिल्ली 2007 में। रेड फोर्ट दिल्ली की हिस्ट्री की बात करेंगे तो यहाँ पे इसको बनाने वाले थे जो मुग़ल एम्परर शाह जहाँ थे, उन्होंने इसको कंस्ट्रक्ट किया था 1638 में, यानी टू ट्वेल्व मई ट्वेल्व मई 1638 में इसको कंस्ट्रक्ट कर दिया गया था। किसने किया था? शाह जहाँ ने किया था, मुग़ल एम्परर शाह जहाँ ने किया था इसको construct. When he decided to shift his capital from Agra to Delhi, उसने बोला था कि अब जो आगरा में हमारी कैपिटल थी अब हम दिल्ली में शिफ्ट कर रहे हैं, तो उसकी मेमोरी में या उसकी खुशी में उन्होंने यहाँ पे रेड फोर्ट को कंस्ट्रक्ट कर दिया था शाहजहाँ ने। तो ये रहेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, किसने बनाया है रेड फोर्ट को। उसके बाद अनदर इंपॉर्टेंट है हमारे पास यहाँ पे 2013 में देखने को मिला हमें सिक्स हिल्स ऑफ राजस्थान। राजस्थान के सिक्स हिल्स को भी WORLD HERITAGE LIST में डाला गया है। चित्तौड़गढ़, रणथंभौर, जैसलमेर, कुंभलगढ़, कुंभलगढ़, अंबर एंड गैग्रॉन, ये सिक्स हिल्स राजस्थान में पाए जाते हैं, तो इनको भी WORLD HERITAGE में 2013 में डाला गया। 2014 में रानी की वेव यानी कि जिसको क्वीन स्टेपवेल कहा जाता है, गुजरात में पाया जाता है, इसको भी 2014 में यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। उसके बाद यहाँ पे हम 2016 की बात करेंगे, 2016 में हमें देखने को मिला था Architecture work of Le Corbusier capital complex Chandigarh. Chandigarh का जो कैपिटल कॉम्प्लेक्स है वो ली कर्बर्स ली कार्ब्यूसर ने बनाया था, तो वो भी यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में आया था। उसके बाद बात करेंगे archaeological site of Nalanda Mahavihara. Nalanda university जो बिहार में है वो भी यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में, WORLD HERITAGE LIST में 2016 में आई थी। उसके बाद बात करेंगे 2017 में तो वो आई थी historic city of Ahmedabad. Ahmedabad यानी गुजरात की अहमदाबाद सिटी भी इस लिस्ट में आई थी। तो अगर आप ये सब देखना चाहोगे, इन रानी की वेव या सिक्स हिल्स या आर्किटेक्चर वर्क ऑफ चंडीगढ़ या नालंदा यूनिवर्सिटी और अहमदाबाद सिटी, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ। तो ये देखिए यहाँ पे अहमदाबाद सिटी ऑफ गुजरात 2017 में भी इसको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। आप देख सकते हैं मतलब ये बहुत ही ब्यूटीफुल वर्ल्ड है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रहता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे आर्किटेक्चर डिज़ाइन या मास्टरपीस ऑफ आर्ट वर्क यहाँ पे देखने को मिला था। इस सिटी में बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से इसको WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। उसके बाद बात करेंगे हम यहाँ पे जो राजस्थान में सिक्स हिल्स पाए जाते हैं उनको ये भी वर्ल्ड लिस्ट में डाला गया था UNESCO की WORLD HERITAGE LIST में, यानी कि 2013 में। चित्तौड़गढ़ फोर्ट की बात करेंगे, रणथंभौर फोर्ट की बात करेंगे, अंबर फोर्ट की बात करेंगे। तो ये फ़ोटोज़ की बात करेंगे तो ये फ़ोटोज़ बनाए गए थे इन हिल्स पे। चित्तौड़गढ़ फोर्ट जो हिल पे बनाया था, रा-, रणथंभौर फोर्ट हिल पे बनाया गया था, अंबर फोर्ट हिल पे बनाया गया था, जैसलमेर फोर्ट हिल पे बनाया गया था, कुंभलगढ़ फोर्ट, अम, हिल पे बनाया गया था, गैगरान फोर्ट हिल पे बनाया गया था। तो ये राजस्थान में पाए गए हैं सिक्स हिल्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये देखिए इनका मतलब हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखेंगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है as per as historical architecture work is concerned. अब रानी की वेव बात की हमने, तो रानी की वेव जो गुजरात 2014 में इसको UNESCO की लिस्ट में डाला गया था। तो रानी की वेव ये देखिए यहाँ से यहाँ से यहाँ से मतलब एक रेक्टेंगुलर शेप में बनाया गया है, उसके बीच में से एक कनेक्शन दिया गया है। मतलब बहुत ही बड़ा आर्किटेक्चर वर्क यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको। रानी वे की वेव की हिस्ट्री की बात करेंगे तो ये रानी की wave is a step well, इसको स्टेप वेल भी कहा जाता है। Situated in the town of Patan in Gujarat, जो पटन गुजरात में एक सिटी है, टाउन है, वहाँ पे पाया जाता है। It is located on the bank of Saraswati river. Saraswati river के बैंक पे ये रानी की वेव लाई करती है, ये गुजरात में पाई जाती है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है रानी के वेव, रानी की, रानी का wave is situated on the bank on the Bank of which river, तो वहाँ पे ऑप्शन रहेगा सरस्वती रिवर, तो आप इसको टिक करके आएँगे। उसके बाद बात करेंगे कैपिटल कॉम्प्लेक्स ऑफ चंडीगढ़ 2016 में लियो कॉर्बूसियर ने यहाँ पे डिज़ाइन दिया था, जो यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल बहुत ही आर्किटेक्चरल डिज़ाइन आप देख सकते हैं, इसका बहुत ही नीट एंड क्लीन है ये हमारी चंडीगढ़ सिटी यहाँ पे। तो इसकी यहाँ पे आर्किटेक्चर डिज़ाइन के लिए इसको यहाँ पे कंसिडर किया गया था WORLD HERITAGE LIST में, WORLD HERITAGE LIST में, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंस रहती है यहाँ पे as per as the historical monument is concerned और आर्किटेक्चर वर्क इज़ कंसर्न्ड। तो फाइनल उसके बाद बात करेंगे हमारे पास और कौन सी साइट यहाँ पे 2021 में WORLD HERITAGE LIST में आई थी। तो उसके बाद बात करेंगे हम यहाँ पे 2018 में आया था the Victorian and art of Mumbai, जो Victorian and art of Mumbai वो आया था 2018 में। और उसके बाद 2020 में जयपुर सिटी यहाँ पे UNESCO के लिस्ट में आई थी। उसके बाद काकतीया, उस काकतीया रुद्रेश्वरा टेंपल, रुद्रेश्वरा टेंपल और धोलावीरा जो हड़प्पन सिटी है ये 2021 में आई थी दोनों के। रामाप्पा टेंपल या रुद्रेश्वरा टेंपल जो है तेलंगाना में, या धोलावीरा सिटी जो हमारे गुजरात में है ये 2021 में आई थी। जयपुर सिटी 2020 में आई थी और विक्टोरियन आर्ट ऑफ मुंबई आया था 2018 में। तो ये हमारे पास टोटल बन जाती है 32 नेचुरल हेरिटेज साइट या कल्चरल हेरिटेज साइट। उसके बाद नेचुरल साइट्स की बात करेंगे तो वो रहेंगे 8 यहाँ पे। 32 प्लस 8 हो गया हमारे पास टोटल 14 नंबर। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँगा जयपुर सिटी, काकतीय रुद्रेश्वरा टेंपल या धोलावीरा सिटी, तो आपको मैं इनका डिज़ाइन यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। एक और चीज़ हमने यहाँ पे देखी थी वो देखिए नालंदा महाविहार, यानी कि बिहार में 2016 में नालंदा यूनिवर्सिटी का डिज़ाइन यहाँ पे आप देख सकते हैं। मतलब जो नालंदा महाविहार है उसका डिज़ाइन आप देख सकते हैं यहाँ पे, क्या हिस्टोरिकल आर्किटेक्चरल डिज़ाइन जो बहुत ही रिप्रेजेंट करता है मास्टरपीस ऑफ आर्ट वर्क को as per as our history is concerned, as per as historical monument is concerned. उसके बाद बात करी हमने यहाँ पे 2018 की मुंबई में जो Victorian Gothic and art deco ensembles, Victoria Gothic and art deco ensembles यहाँ पे मुंबई में 2018 में ये देखिए इसका ब्यूटीफुल क्लॉक टावर जैसा लगता है। तो ये 2018 में इनको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। बहुत ही इम्पोर्टेंट रहता है क्योंकि इसकी इनकी आर्किटेक्चरल डिज़ाइन या इनका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देख के इनको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया है।
उसके बाद जयपुर सिटी की बात करेंगे, जिसको पिंक सिटी भी कहा जाता है, जो राजस्थान में पाई जाती है, उसको 202 में यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया WORLD HERITAGE LIST SITE में, क्योंकि यहाँ पे इतने सारे हिस्टोरिकल मोनूमेंट्स या इतने सारे इतने ब्रिलियंट या इनक्रेडिबल स्ट्रक्चर्स मोनूमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे जो WORLD HERITAGE LIST में अपने आप को दावेदार मानती है, तभी इसको जाके WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। हमारे इंडिया की शान है जयपुर सिटी यानी पिंक सिटी। रामाप्पा की बात करेंगे, रामाप्पा टेंपल तेलंगाना की बात करेंगे 2021 में यहाँ पे हमारे लेटेस्ट यहाँ पे ये देखिए क्या डिज़ाइन है इसका, इस टेंपल का मतलब बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है इसकी डिज़ाइनिंग तो आर्किटेक्चर वर्क तो अनएक्सेप्शनल इनक्रेडिबल यहाँ totally masterpiece extraordinary masterpiece of art work देखने को मिलता है इस टेंपल में। तभी जाके ये रामाप्पा टेंपल तेलंगाना का 2021 में WORLD HERITAGE LIST में अपना नाम दर्ज कर लिया। उसके बाद रहेगा धोलावीरा यानी गुजरात में पाई गई धोलावीरा साइट हड़प्पन सिविलाइजेशन की जो गुजरात में है। तो धोलावीरा हड़प्पन सिविलाइजेशन की सबसे पहली साइट है जिसको WORLD HERITAGE LIST में डाला गया क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस रहती है। यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम, यहाँ का टाउन प्लानिंग सिस्टम आप बात करेंगे तो वो अन अनएक्सेप्शनल और वो can say extra ordinary incredible रहा है, उस बेस पे इसको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया है। उसके बाद फाइनली हम बात करेंगे नेचुरल साइट्स की। नेचुरल साइट्स में हमारे पास आठ हेरिटेज साइट्स देखने को मिलेंगे। उनमें सबसे पहले आएगा मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि आसाम में है। मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आसाम की 1985 में डिक्लेयर कर दी गई थी यहाँ पे WORLD HERITAGE SITE। उसके बाद रहेगा काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि आसाम में 1985 में इसको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था क्योंकि इसमें नेचुरल हैबिटेट या जियोग्राफी या जियोग्राफिकल या या आप कह सकते हैं बायोलॉजिकल बायो या बायोडाइवर्सिटी फीचर्स ऐसे देखने को मिला, उस बेस पे इनको यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में डाला गया। कियोलादेओ नेशनल पार्क भरतपुर राजस्थान की अनदर इंपॉर्टेंट रहेगी ये नेशनल पार्क राजस्थान की, ये भी रही WORLD HERITAGE LIST में आ गई। उसके बाद सुंदरबन नेशनल पार्क वेस्ट बंगाल 1987 में ये भी WORLD HERITAGE LIST में आ गई। उसके बाद Nanda Devi national park and valley of flowers Uttarakhand में दो नेशनल पार्क है, Nanda Devi and valley of flowers national park Uttarakhand 205 में। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है valley of flowers national park is located in which state या Nanda Devi national park is located in which state, आप बोलेंगे उत्तराखंड। तो WORLD HERITAGE LIST में भी आई है। उसके बाद वेस्टर्न घाट्स की बात करेंगे जिसमें आता है अगस्त्य मली, पेरियार, अनामली, नीलगिरी, तलकावेरी, कुद्रेमुख एंड सह्याद्री। ये सारे वेस्टर्न घाट्स में इतने सारे इंपॉर्टेंट प्लेसेस है, ये भी 2012 में यहाँ पे WORLD HERITAGE LIST में आ गए। उसके बाद ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क जो हिमाचल प्रदेश में 2014 में WORLD HERITAGE LIST में आई। उसके बाद कंचनजंगदोजा, कंचनजंगदोंगा कन कंगचंगदोंगा नेशनल पार्क सिक्किम में 2006 में सिक्स में यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में आई है। तो ये एक्सेप्शनल केस रहेगा। Khangchendzonga national park is a mixed category, ये रहेगा कल्चरल प्लस नेशनल वाली साइट इंडिया में सबसे पहली और सबसे आखिरी भी यही है। अभी तक सिर्फ एक मिक्सड आपको यहाँ पे कल्चरल साइट देखने को मिलेगी, वो रहेगी कंचनजंगा नेशनल पार्क सिक्किम में। जो भी प्रोनाउंस है आप प्लीज़ प्रॉपरली चेक कीजिए कि ये प्रोनाउंसिएशन क्या है इसकी। बट यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए ये बोला है कंचनजंगा नेशनल पार्क सिक्किम की है, ये है मिक्सड नेशनल पार्क। एग्जाम में पूछा जा सकता है which one of the following is the mixed site of world heritage site in India, आप बोलेंगे कंचनजंगा नेशनल पार्क। तो मानस रहेगा, काजीना का, काजीरंगा रहेगा, कोलेडो रहेगा, सुंदरबन रहेगा, नंदा नंदा देवी रहेगी, वेस्टर्न घाट्स रहेगा, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क रहेगा और रहेगा valley of flowers national park. ये सारे के सारे नेचुरल साइट्स यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में आती है। अगर आप एडवांटेजेस की बात करेंगे तो क्या होता है, अगर किसी एरिया पर्टिकुलर एरिया में ये वर्ल्ड हेरिटेज पाई जाती है तो वहाँ उस एरिया की इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है। यहाँ पे यहाँ पे ऑल ओवर वर्ल्ड का अटेंशन जाता है उस वजह उसकी तरफ कि इसको कैसे प्रिजर्व और कंजर्व किया जाए। वहाँ पे टूरिज़्म का ग्रोथ होता है। उसके बाद UNESCO उसको प्रोवाइड फंड करता है कि भाई आप इसको प्रिजर्व कीजिए, कंजर्व कीजिए, ट्रेनिंग दीजिए अपने स्टाफ को कि इसको कैसे कंजर्व किए कर दिया जाएगा। यूनाइटेड सिस्टम के साथ promote close ties with United system and the prestige and support is उस उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स की यूनाइटेड नेशन सिस्टम के साथ हमारा कोऑपरेशन बढ़ जाता है। यहाँ पे ग्लोबल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट रिसोर्सेज मतलब उसके उन पे वहाँ पे रिसर्च किया जाता है। फर्दर यहाँ पे मैनेजमेंट ग्लोबल प्रोजेक्ट वहाँ पे एस्टेब्लिश किए जाते हैं या वहाँ पे फॉरवर्ड किए जाते हैं। उसके बाद उसके बाद government, private sector and NGOs के बीच में यहाँ पे पार्टनरशिप बढ़ जाती है अगर किसी एरिया में आता है ये वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट साइट में। यहाँ पे ये साइट प्रोटेक्ट हो जाती है जो हमने देखा था जिनीवा का article 53, Geneva convention treaty article 53 के अंडर इसको प्रोटेक्ट किया जाता है अगेंस्ट द डिस्ट्रक्शन और misuse during the war time. War time के दौरान इसको प्रोटेक्ट कर दिया जाएगा, चाहे किसी भी कंट्री में ये साइट हो। Another Geneva convention of United of United Nations जो इन्होंने यहाँ पे जेन्युइन जेनीवा कन्वेंशन यहाँ पे हेल्ड कराया था। तो क्लास फोर्थ की बात करेंगे 2020 में, जो 2021 में सॉरी 2021 में ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया क्लास फोर्थ का जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड ने। तो वहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पे इसको आप क्रॉस मैच कर सकते हैं with regarding the heritage sites.
The paintings and the, the paintings that adorn the walls and ceilings of the Ajanta and Ellora caves depict incidents from the life of Lord. तो जो Ellora, Ajanta and Ellora caves हमारे महाराष्ट्र में पाई गई थी 1983 में सबसे पहले इनको WORLD HERITAGE LIST में डाला गया था। जो हमने इस चैप्टर में पढ़ा तो बताया जा रहा है कि जो वहाँ के वाल्स और वहाँ की छतों में जो अजंता एलोरा की वाल्स और छतों में जो पेंटिंग्स बनाई गई है वो किसकी लाइफ को यहाँ पे डिस्क्राइब करती है, कौन किसकी लाइफ को डिस्क्राइब करती है वो पेंटिंग्स, महावीर, बुद्धा, परशुरामा या नरसिम्हा। तो यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन था बुद्धा, लॉर्ड बुद्धा की यहाँ पे पेंटिंग्स थी, उसको डिस्क्राइब करती हैं, डिपिक्ट करती हैं। आई होप आपको ये क्वेश्चन अब क्लियरली अंडरस्टैंड हुआ होगा। अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे आईएएस के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा गया है, which one of the following is not a UNESCO heritage site. इसमें से UNESCO HERITAGE SITE कौन सी नहीं है? अजंता केव्स है, हाँ बिल्कुल है। एलोरा केव्स है, हाँ बिल्कुल है, क्योंकि हमने पढ़ा है। उसके बाद एलिफेंट केव्स है, बिल्कुल है, हमने पढ़ा है। बाघ केव्स है, नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो ये रहेगा इसका करेक्ट ऑप्शन। उसके बाद अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे पास। उसके बाद अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे पास, which consider the following site, sun temple Konark, Pattadakal temple Karnataka, Mahabodhi temple Bodh Gaya. Which of the above is are above UNESCO heritage sites. इनमें से हेरिटेज साइट कौन सी है? तो आप बोलेंगे ये वाली भी है, ये वाली भी है, ये वाली भी है, तो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, first one second and third इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा। तो यहाँ पे अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पास, question number third, arrange the following sites in the ascending order of year in which they were a UNESCO heritage site. इनको असेंडिंग ऑर्डर करना पड़ेगा, मतलब किस 1983 से लेके 2021 में इनमें बताना होगा सबसे पहले कौन आई थी। ताजमहल आया था, सांची स्तूपा आया था, कुतुब मीनार आया था, यहाँ बृहदेश्वरा टेम्पल को यहाँ पे लिस्ट में डाला गया था। तो अगर आपने यहाँ लेक्चर को, मैंने लेक्चर को प्रॉपरली देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि 1983 में उसके असेंडिंग ऑर्डर करेंगे तो सबसे पहले ताजमहल को आया था, लिस्ट में आया था। उसके बाद बात करेंगे तो उसके बाद बृहदेश्वरा टेम्पल आया था। उसके बाद बात करेंगे तो सांची स्तूपा आया था। तो कुतुब मीनार की बात करेंगे तो वो आया था यहाँ पे लास्ट में, मतलब रिसेंटली आया था। तो ये रहेगा इसका ऑर्डर, यानी कि ये ऑप्शन नंबर कौन सी वन यहाँ पे करेक्ट रहेगी, क्योंकि सबसे पहले आया था ताजमहल, बृहदेश्वरा टेम्पल, सांची स्तूपा और उसके बाद कुतुब मीनार आया था। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट रहेगा इसका। अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने, ये देखिए, which of the following is not correctly matched. आप बोलेंगे यहाँ पे UNESCO HERITAGE SITE है, यहाँ पे स्टेट है। Rock shelter caves of Bhimbetka Madhya Pradesh में है। आरे ऐरावतीस्वरा टेंपल तमिलनाडु में है, जंतर मंतर राजस्थान में है, पटाडकल टेंपल आंध्र प्रदेश में। इनमें से कौन करेक्टली मैचड नहीं है? भीमबेटका मध्य प्रदेश में है, बिल्कुल ये करेक्ट मैच है। ऐरावतेश्वरा टेंपल तमिलनाडु में है, बिल्कुल करेक्ट मैच है। जंतर मंतर राजस्थान में है, बिल्कुल करेक्ट मैच है। पटाडकल टेंपल कर्नाटका में है, बट यहाँ पे आंध्र प्रदेश बोला गया तो ये इनकरेक्ट रहेगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने, ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे क्राइटेरिया की बात करता है, which of the following is criteria for selection of a site as a UNESCO heritage site का क्राइटेरिया क्या होता है इसको सिलेक्ट करने के लिए। अगर हम ए पार्ट की बात करेंगे masterpiece of human creative genius बिल्कुल करेक्ट है। दूसरे पार्ट की बात करेंगे outstanding example of a type of building architecture और टेक्नोलॉजिकल असेंबली और लैंडस्केप बिल्कुल ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट रहने वाला है, बोथ ए एंड बी रहेगा करेक्ट, क्योंकि दोनों के दोनों क्राइटेरिया यहाँ पे मैट होने चाहिए। दो में से एक भी होगा तो भी चलेगा, अगर दोनों के दोनों हो गए तो दो भी चलेंगे। लास्ट वाला क्वेश्चन रहेगा, इस डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन पूछा गया है कि which one of the following still now latest कौन सी है इनमें जो ऐड की गई थी। अगर हम देखेंगे तो लेटेस्ट हमको देखने को मिल रही है इस डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग, तो ये 2017 तक अपडेटेड है, तो हमको देखने को मिला था। यहाँ पे हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान तो सबसे पहले आया था, हिस्टोरिक सिटी यहाँ पे कालका शिमला पहले आया था, आर्यवस्त्रा टेम्पल पहले आया था, लेकिन historic city of Ahmedabad latest आई थी। तो इसमें ये ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा। अगर आज टू टू ज़ीरो टू वन की बात करेंगे तो लेटेस्ट साइट रहेगी धोलावीरा एंड रामापा टेम्पल। तो ये था आज का हमारा इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो UNESCO की हेरिटेज साइट्स के रिलेटेड था। आई होप आपको चीज़ें क्लियरली समझ में आ गई होगी। आप वीडियो लेक्चर को प्रॉपरली देखिए, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अगर आपको कंटेंट पसंद आया है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने जो भी क्वेश्चन वगैरह होंगे अपने हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए, आपको उनके रिगार्डिंग आंसर मिल जाएगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं दूसरे वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए good bye and take care.